हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए September 2023 के top 100 most important current affair के क्वेश्चन लेके आ गया हूँ। इसमें हमने लगभग 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इससे पहले हमने लगभग तीन चार सीरीज़ को डिस्कस किया है, जिसमें हमने वन वीक के यानी कि फर्स्ट वीक, सेकंड वीक और थर्ड वीक और फोर्थ वीक के लगभग तीस के चालीस Current Affairs हर सीरीज़ में डिस्कस किए हैं। तो चलिए आज की ये वीडियो हम शुरू करते हैं। इसमें हम hundred top important current affair को डिस्कस कर रहे हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिनका निधन हो गया है? तो वो थी एन वलारमथी, जिनका भी निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगापुर के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? सिंगापुर के जो नए राष्ट्रपति बने हैं वो है बने हैं थर्मन शनमुगरत्नम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन पाँच से सात September तक किस शहर में किया जाएगा? तो वो किया जाएगा जकार्ता, इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्वेस्टर ग्लोबल समिट का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? जो इन्वेस्ट जो इन्वेस्टर ग्लोबल समिट का आयोजन किया जाएगा देहरादून, उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी पुरुष hockey five S Asia cup का खिताब किस टीम ने जीता है? ये पुरुष hockey five S Asia cup का जो खिताब जीता है ये जीता है भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की चौथी और अंतिम शेरपा बैठक हरियाणा के किस शहर में आयोजित की जा रही है? तो वो की जा रही है मेवात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला अध्यक्ष बनी है वो बनी है जया वर्मा सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के सभापति जगदीश धनखड़ ने किसे गृह मामलों के संबंधी स्थायी समिति का सदस्य मनोनीत किया है? वो किया है पी चिदम्बरम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति कौन है जिन्हें दूसरी बार पाँच साल के कार्यकाल के लिए चुना गया है? तो वो है अमरसन मनांगा मनगावा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम के डोमेस्टिक मैचों के टाइटल स्पॉन्सर का अधिकार किसने हासिल किया है? तो वो किया है आईडीसीएफ फर्स्ट बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के चौकुआ चावल को जीआई टैग मिला है? जो ये चौकुआ चावल है ये आपके असम का है, जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है? यानी कि रेमन जो मैग्सेसे पुरस्कार है ये दिया गया है रवि कन्नन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने इस्लामिक बैंकिंग शुरू करने का फैसला किया है? जो रूस है उसने इस्लामिक बैंकिंग को शुरू करने का फैसला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? जो एमी अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है एकता कपूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नारियल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व नारियल दिवस मनाया जाता है दो September को। इंडिया में जो सबसे ज़्यादा नारियल होता है वो आपके कर्नाटक में होता है और पूरे वर्ल्ड में जो सबसे ज़्यादा नारियल होता है वो होता है इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के सीएम ने हर मंगलवार को कार मुक्त दिन घोषित किया है? तो वो किया है हरियाणा के सीएम द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डूरंड कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो वो जीता है मोहन मोहन बगान सुपर जॉइंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने बहुविवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए विधेयक पेश किया है? तो वो किया है असम गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने समान सामरिक परमाणु हमला अभ्यास का मंचन किया है? तो रूस ने सामरिक परमाणु हमला अभ्यास का मंचन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर को हिंदू विरासत माह घोषित करने का फैसला किया था? तो वो क्या था? जॉर्जिया। अमेरिका का जो एक राज्य है जॉर्जिया, जिन्होंने अक्टूबर को हिंदू विरासत माह घोषित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किस किस पेमेंट सर्विसेज द्वारा लॉन्च किया गया है? तो वो है हिताची पेमेंट सर्विसेज के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफर ऑफ द ईयर 2023 कॉन्टेस्ट में बेस्ट फोटोग्राफी का अवार्ड किससे दिया गया है? तो वो दिया है grab the bull by the horns, Jack Zee की ये पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के निर्देशक के रूप में जिनका हाल ही में निधन हो गया है वे थे अरुण कुमार सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली सोलर सिटी कौन सी बनी है? देश की जो पहली सोलर सिटी बनी है वो बनी है सांची, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में होने वाला जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो किया गया है नौ कंट्री को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो वो किया गया है अमूल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने किस भारतीय बैंक के साथ स्पॉन्सर डील साइन की है? तो वो की है इंडसइंड बैंक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य रेलवे के प्रधान मुख्य परिचालन प्रबंधक के रूप में किसे किसने पदभार ग्रहण किया है? तो वो क्या है श्यामा सुंदर गुप्ता ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सीएम द्वारा दिव्यांग बच्चों को सशक्त बनाने के लिए सबल योजना शुरू की है? जो ये सबल योजना है इसे किया गया है हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा लॉन्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने सामरिक परमाणु हमला अभ्यास का मंचन किया है? तो वो किया है रूस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जो चैरिटी दिवस है इसे हर साल पाँच September को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तैंतालीसवें एशियन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तैंतालीसवां एशियन शिखर सम्मेलन हुआ है जकार्ता, इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो वो बने हैं बाबर आजम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है आठ September को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में किस देश की पुरुष टीम ने कांस्य पदक जीता है? तो एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप है 2023 में किस देश की पुरुष टीम ने कांस्य पदक जीता है? वो जीता है भारत की टीम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति शक्ति विश्वविद्यालय बड़ोदरा ने किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो किए हैं एयरबस इंडिया के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के सलेम जिले के साबूदाना को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है? यानी कि सलेम जिले का जो साबूदाना है उसको जीआई टैग दिया गया है, तो वो है तमिलनाडु के, तमिलनाडु का साबूदाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो वो कर रहा है ब्राइट स्टार ट्वेंटी थ्री, तो इसका मेजबानी कर रहा है मिस्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजित किस शहर में किया गया? यानी कि स्ट्रीट चाइल्ड जो क्रिकेट विश्व कप होता है उसका आयोजन किया गया चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेन के राष्ट्रपति कौन है जो कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव होने के कारण भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग नहीं लेंगे? वो है पेड्रो सांचेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएसए ओपन 2023 का महिला एकल का खिताब जीता है कोको गॉफ ने, कोको गॉफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? तो वो चुना गया है 12 वैज्ञानिकों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को स्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो वो किया गया है अफ्रीकन यूनियन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंपी है ब्राजील को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2023 का पुरुष एकल का खिताब जीतने वाले नोवाक जोकोविच किस देश के हैं? तो वह सर्बिया के। जो यूएस ओपन पुरुष एकल का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने इस साल का जीता है, वो है सर्बिया देश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेसीवी साहित्य पुरस्कार 2023 की लॉन्ग लिस्ट में कितने लेखकों को शामिल किया गया है? वो है 10 लेखकों को शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? तो वो बने हैं रविंद्र जडेजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर व्हील चेयर रग्बी जो चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो वो जीता है महाराष्ट्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर बने हैं कुलदीप यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sustainable G twenty sustainable finance working group की बैठक का आयोजन किया जा रहा है, तो वो किया जा रहा है वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा सरकार ने आगामी एशियाई खेलों में भाग लेने वाले राज्य के एथलीटों को कितने रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो उड़ीसा सरकार ने 10 लाख रुपए एशियाई गेम में भाग लेने वाले प्लेयरों को देने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी दो सौ पचानवे परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी गई है? तो एयरबस जो है एयरबस द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को 2023 टाइम हंड्रेड नेक्स्ट की सूची में शामिल किया गया है? तो वो है हरमनप्रीत कौर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मदन लाल रेगर को किस देश में भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो मदन लाल जो रेगर है, इन्हें कांगो गणराज्य का राजदूत बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है चौदह September को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? तो जो सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है, ये दी है उत्तराखंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने किसे हरियाणा फिल्म और मनोरंजन नीति के गवर्निंग काउंसिल का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो वह है मीता वशिष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सौर ऊर्जा निगम के निर्देशक वित्त का पदभार किसने ग्रहण किया है? भारतीय सौर ऊर्जा निगम के निर्देशक का पदभार ग्रहण किया है जोशित रंजन सिकीदर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश मंत्रालय ने किसके, किसे ऑस्ट्रेलिया में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया है? तो वह है गोपाल वागले को ऑस्ट्रेलिया में उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के राज्यपाल ने सरपंच संवाद ऐप लॉन्च की है? तो ये सरपंच जो संवाद ऐप है ये लॉन्च की है असम सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार संसदों के खिलाफ आपराधिक मामलों में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो रहा है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डेनिस ऑस्टिन का निधन हुआ है। वे थे एक डेनिस जो ऑस्टिन थे जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, वो थे एक वैज्ञानिक जिन्होंने एम एस पावर पॉइंट का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत की की है? लाडली बहना, मुख्यमंत्री लाडली बहना जो आवास योजना है इसकी शुरुआत की है मध्य प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र किसके द्वारा लद्दाख में बनाया जा रहा है? तो दुनिया का सबसे ऊंचा ये लड़ाकू हवाई क्षेत्र है, ये बी आर ओ के द्वारा लद्दाख में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय को 2023 टाइम हंड्रेड नेक्स्ट की सूची में शामिल किया गया है? तो वो है हरमनप्रीत कौर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था के वैज्ञानिकों ने कैंसर कोशिकाओं का पता लगाने और उन्हें मारने की एक विधि विकसित की है? तो वो की है I I I S C A या इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के वैज्ञानिकों द्वारा, जो कि बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के बोर्ड ने क्रिकेट खेलते समय नेक गार्ड पहनना अनिवार्य कर दिया है? तो ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड ने क्रिकेट खेलते समय नेक गार्ड को पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली महिला पैरा कमांडो कौन बनी है? देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है हरियाणा की पायल छाबड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की कैबिनेट ने मॉब लिंचिंग पीड़ित मुआवजा योजना 2023 को मंजूरी दी है? यानी कि मॉब लिंचिंग जो पीड़ित मुआवजा योजना है इसे मध्य प्रदेश की कैबिनेट ने मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा मिशन रोजगार अभियान की शुरुआत की गई है? मिशन रोजगार जो अभियान है इसकी शुरुआत की गई है पंजाब सर, राज्य सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका की द वर्ल्ड बेस्ट कंपनीज 2023 की सूची में किस भारतीय कंपनी को शामिल किया गया है? तो वो है इन्फोसिस कंपनी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने श्रीलंका को हरा करके कितनी बार एशिया कप का खिताब जीता? तो भारत ने आठवीं बार ये खिताब जीता है श्रीलंका को हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के शांति निकेतन को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? जो ये शांति निकेतन है इसको यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है। ये है आपके पास वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना किस देश के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्धाभ्यास 2023 में भाग लेगी? ये जो युद्ध सेना अभ्यास होता है ये भारत और अमेरिका के बीच में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? यानी कि वेस्टर्न लेन जो है जिसको बुकर पुरस्कार के लिए 2023 में नामित किया गया है, तो उन, ये उपन्यास है चेतना मारू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय जो शांति दिवस है प्रतिवर्ष 21 September को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीज़ा सर्विसेज को सस्पेंड कर दिया है? हाल ही में भारत और कनाडा के बीच में जो है संबंधों में कुछ गिरावट दर्ज की गई है, तो जिसके कारण भारत सरकार द्वारा कनाडा के लिए वहाँ के नागरिकों के लिए वीज़ा सर्विस को सस्पेंड कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के अमेरिकी फेज का आयोजन किस शहरों में आयोजित किया जाएगा? तो वो किया जाएगा न्यूयॉर्क, डेलास और फ्लोरिडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल रेड पांडा डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल रेड पांडा दिवस है ये मनाया जाता है सितंबर के तीसरे शनिवार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुराने संसद भवन के लिए क्या नाम सुझाया है? जो पुराना संसद भवन है उसके लिए नाम सुझाया गया है संविधान सदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खादी और ग्रामोदय उद्योग ने खादी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो खादी उद्योगों ने खादी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए प्रसार भारती के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमो नमो इलेवन सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य द्वारा की गई है? जो ये नमो इलेवन सूत्रीय कार्यक्रम है इसकी शुरुआत की गई है महाराष्ट्र के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है श्रीनिवास के स्वामी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में मोबाइल एप्लीकेशन ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया गया है? तो वो किया गया है असम सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है पंद्रह September को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नीति को मंजूरी दी है? तो वो दी है उत्तराखंड सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Dada Saheb Phalke life time achievement award दिया गया है? जो ये Dada Saheb Phalke life time achievement award दिया गया है, ये दिया गया है वहीदा रहमान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो देश का चौवनवा टाइगर रिजर्व है, किस किस राज्य में बना है? तो वो बना है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया गया 25 September को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे खाद्य पशु का टैग दिया गया है? तो वो दिया गया है मिथुन पशु को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे ज़्यादा क्रिप्टो करेंसी रखने के मामले में टॉप पर रहा है। दुनिया में सबसे ज़्यादा क्रिप्टो करेंसी रखता है वो है यूक्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मा पूजा त्यौहार मनाया गया, जो ये कर्मा पूजा जो त्यौहार है ये मनाया गया झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस साल का नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड प्रदान किया गया है स्वाति नायक को, यानी कि नॉर्मल जो बोरलॉग फील्ड अवार्ड है ये कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, ये इस साल दिया गया है स्वाति नायक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे पुराना देवदार का पेड़ कहाँ मिला है? यानी कि हाँ, दुनिया का सबसे पुराना देवदार का जो वृक्ष मिला है ये मिला है जम्मू एंड कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय नदी दिवस मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय जो नदी दिवस है ये मनाया गया 24 September को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यानी कि प्रतिष्ठित जो एकलव्य पुरस्कार है इसे सम्मानित किया गया है पलक शर्मा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के कितने परसेंट गाँव को ओडीएफ प्लस घोषित किया गया है? यानी कि ओपन डिफेक्शन घोषित किया गया है 75 परसेंट विलेज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के रामबन सुलाई शहद को जीआई टैग दिया गया है? यानी कि किस राज्य के जो ये रामबन सुलाई शहद है उसको जीआई टैग दिया गया है? तो ये शहद है जम्मू एंड कश्मीर का, कश्मीर के और भद्रवाह के राजमा जो कि जम्मू कश्मीर में ही है उसे भी जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरपंच जो संवाद ऐप है इसे लॉन्च किया गया है असम सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा स्टील के नए सीईओ एमडी बने हैं, वो बने हैं टीवी नरेंद्रन। तो ये लगभग हमने आज सौ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और इसी प्रकार के अपडेट के लिए आप हमारे Competitive Exam चैनल से जुड़ सकते हो। हम डेली इसमें जॉब से related notification, GK, current affair discuss करते रहते हैं, जो आपके आने वाले सभी एग्जामों में आपकी हेल्प करेंगे। तो इसीलिए आप इस चैनल से जुड़ सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे इस कॉम्पिटिटिव जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।